दोस्तों आग का पोदा एक औशदिये पोदा है औशदिक के रूब में सफेद फूलों का अपयोग अधिक किया जाते हैं इस पोदे के दूद में गरब पातकारक अंटिरुमेंटिक, अंटिफंगल और डाफिरेटिक गुन पाई जाती हैं इसके अलावे कुष्ट रोग, अ तो परभावित जगा पर आग की पतियां बान दे, इससे जलन, सुजन यह कम हो जाएगी और जो गठिया और जो अर्थ्राइड्स की समस्या है उसमें भी यह बहुत उपयोगी है तुरन तरहत पाने के लिए इसकी पतियों को गर्म करके जोडों पर लगाएं चेहरे के दा बेबी ठीक हो जाएंगे और अगर आप बवासिर की समस्या से पीडित हैं तो आपको आख का उपयोग करना चाहिए बवासिर का इलाज करने के लिए इसे जड़ी बूटी कितरा आप लब ले सकते हैं इलाज के तोर पर आप आख के दूद को बवासिर वाली जगा पर लग सकते हैं तो इससे भी आपके जो घाव है वो जल्द ही भर जाएंगे और अगर आप दातों की किसी पिकार की समस्या से परशान है तो तब भी आपके काम आख का पोदा आएगा दात अदर्द से रात पाने के लिए आख के दूद को अपने मसूडों पर लगाना है और अग बोस्तों हैजा के इलाज के लिए इस पोदे की जड़ की छाल को अच्छे से साफ करें इसे सुखागर चूरन त्यार करें अब इसमें अद्रक का रस और काली मिर्च का चूरन मिलाने इस मिश्रन से मटर के अकार की गोलिया बनाए और हर दो घंटे के बाद एक गोली एक च गड़ को च्छाय में सुखागर बारिक चूरन त्यार करें एक गिलस गाएं के दूद के साथ एक से दो ग्राम आग के पाउडर का सेविन करना आपके लिए लब दैक हो सकता है और अगर आपके कान का कोई रोग है तो पीले रंग की आग की पतियों को अच्छी तरह दो कर करने में सुखा लें इसका चुथाई कप लेना है अब इसमें एक चुथाई कप तिल का दियल मिलाएं किसमें हैं कैम आज पर इसे अच्छी से पका लें अब ठंड़ा होने के बाद एक बोतल में भर कर रख लें इस मिशन निकाल में डाल सकते हैं दोस्तों ये तो थे आग के फाइदाई लेकिन इसके कुछ नुकसान गिया वह आपके लिए जानना बहुत जरूरी है साफधानिया बरतना भी अच्छा रहता है श्रीर के लिए इसमें कुछ ऐसे रासाइन होते हैं जो हिर्दे को परभावित कर सकते हैं इससे उल्टी आ सकती है, दस्त लग सकते है, हिर्दे की धरकन धिमी हो सकती है, चक्कर आ सकते है और गर्ब वबस्ता और स्तन पान के दुरान तो इसके सेवन से बचना चाहिए तो दोस्तों यह थी आज की जानकारी, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो से लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लेजिए और साथ में लगए बेल आइकोन को जुरूर दबा देना, ताकि नए वीडियो की नोटिवकेशन सबसे पहले आपको मिल सकी अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते अगरे वीडियो में एक नए जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमश्का धन्यवाद